स्वागत दोस्तों एक नई वीडियो और एक नई एकस्पेलानेशन के साथ तो वाज में एकस्पेलाइन करने वाला हो इस क्यूट गेम सीजन वन के एपिसोड वन को जो कि नेटफ्लिक्स के तरफ से कुछ ही दिनों पहले रिलीज की गई थी यदि हम इस कहाने की बात करें तो इस सिरीज में बहुत से लोगों को कुछ बच्चों वाली गेम खिलाया जाता है जिस तरह से बच्चे आउट हो जाने पर कहते हैं कि मैं मर गया ठीक उसी तरह से ये लोग भी गेम में आउट होने पर मर जाते हैं पर इनका मरना कोई जूट मुट में नहीं बलकि सच में होता है तो आखिर इस गेम को खेलने के पीछे इनकी मजबूरी क्या होती है तो इसी के बारे में हम इस एपिसोड में जाने वाले हैं इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना तो बिना और टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा चलते हैं वीडियो के तरफ एपिसोड की सुरुवात एक फ्लैस्बेक सीन से होती है जहां में दिखा जाता है कि शांगी हुन कुछ बच्चों के साथ एक प्रकार का गेम खेल रहा होता है जिसका नाम होता है स्क्रीट गेम इस दोरान हमें उस गेम के सभी नियम भी बताय जाते है और इस गेम में गी हुन काफी माहिर भी होता है फिर दूसरे सिंग की शुरुवात प्रेजन टाइम से होता है जहां में दिखा जाता है कि नास्ता करने के दुरान सांगी हुन की माँ उसे कुछ पैसे देती है और कहती है कि आज तुमारी बेटी का जन्म दिन है इसलिए आज तो मुसे कुछ अच्छा सा डिनर करवा देना पर गीह उनको ये पैसे काफी कम लगते हैं इसलिए वहां से माँगे जाते ही वो उनका एटीम कार्ट चुरा लेता है फिर वो अपने दोस्त के साथ एटीम में पहुंचता है और वहां से पैसे निकाल कर कुछ पैसे को घोरे की रेस में लगा देता है पर जल्दी उसे लेकर पहा निकलता है तो वहां अचानक उसे कुछ लोग दिखाई देते हैं जिसे देखकर गीहुन वहां से भागने लगता है भागने के दुरान वो एक लड़की से टकरा कर गिर जाता है पर वो शमलकर उसे सौरी कहते हुए फिर से भागने लगता है पर जल्दी ये लो पैसे में जल्द ही लोटा दूँगा और जैसे ही वो पैसा निकलने के लिए अपना जेब चेक करता है तो उसे पता चलता है कि उसका जेब कटा परा है तब उसे याद आता है कि भागते समय उसकी टकर एक लरकी से हुई थी और सायद उसी लरकी ने उसके पैसे को चुराय हो पैसा न देकर ये लोग फिर से उसकी पिटाई करना सुरू कर देते हैं और फिर उससे कुछ पेपर पर साइन करवा कर कहते हैं कि अगर एक महीने के अंदर तुमने पैसे वापिस नहीं किये तो मैं तुमारी किड़नी और आखे बेज दूँगा उनके जाने के बाद गी मा के दी हुए पैसे को जुए में हार चुका था और इसी विज़े से वो अपनी बेटी को अच्छे रेस्टोरेंट वे खाना खिलाने नहीं ले जा पाया और जब उसकी बेटी उसके दिये गए प्रेजेंट को खोलती है तो उसमें से एक गंसिप का लाइटर निकलता है ज और उसकी पत्नी ने दूसरी साधी कर ली थी इसलिए गिवण के पास पैसे न होने के करारान उसकी बेटी अपने मा के साथ रहती थी अपनी बेटी को उसके घर छोरके वो ट्रेन पकरने के लिए स्टेशन पहुंचता है ट्रेन का वेट करने के दौरान उसे वहाँ एक इसलिए वो बीना सोचे समझे उसकी बात को मानकर गेम खेलने के लिए राजी हो जाता है। इस गेम में माहिर होता है और वो हर वर ताक्ची उल्टी कर दे रहा होता है। बहुत ट्राई करने के बाद फाइलनी गीहुन ताक्ची उल्टी करने में काम्याब हो जाता है। जितने के बाद वो उस आदमी को थपर मानने के लिए अपना हाथ उठाता है। पर तभी हो सक्स उसके हाथ को पकर उसमें एक लाख यौन रख देता है ये देकर गीहुन काफी हरान हो गया था इसके बाद वो आदमी उसे कहता है कि अगर आप चाहें तो आगे भी ऐसा ही गेम खेल कर बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं लेकिन गीहुन उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता वो आदमी उसे कहता है कि आपका नाम शांगीहुन है और आप किसी स्कूल में थे और उसके क्या क्या बिजनेस थे यहां तक उसने किस से कितना लोन लिया था ये सब उसे पता होता है उसकी बात सुनकर गीहुन काफी हरान हो जाता है फिर वो आदमी उसे कहता है कि यदि आप गेम में हिसा लेना चाते हैं तो आप हमें बता सकते हैं ये कहते हुए वो गीहुन को एक काट देकर वहां से चला जाता है वहाँ से निकल कर गिहुन फिस्ट करेदने के लिए एक फिस्ट सौपर पहुंचता है जहाँ पर एक लेड़ी होती है वो उस लेड़ी से उसके बेटे सांगो के बारे में पूछता है और कहता है कि मेरी वज़े से ही वो आज इतना आगे पहुंच पाया है पर आज तक उसने पार्टी नहीं दी फिर वो फिस्ट लेकर मज़े में घर की ओर निकल जाता है घर पहुँचकर वो कुछ पैसे को अपनी मा को देता है लेकिन उसकी माँ उसे पूछने लगती है कि तुम इतने सारे पैसे कहां से लाए इस पर गिहुच कहता है तो अगले साल उसकी बेटी अपने मा और सौतेले पिता के साथ हमीसा के लिए युएस जा रहे है ये बात सुनकर गिहुच बहुत उदास हो जाता है पर उसकी माँ उसे बताती है कि अगर तुम चाहो तो नियम और काइदे के अनुसार अपनी बेटी को वापस ला सकते हो पर इसके लिए तुम्हें ये साबित करना होगा कि तुम्हारे पास उसे पालने के लिए काफी पैसे हैं अब गिहुन पूरी रात ये सोच रहा होता है कि वो अपनी बेटी को वापस लाने के लिए तने सारे पैसे कहां से लाएगा पर तभी उसे उस कार्ड के बारे में याद आता है जिसे उस आदमी ने ताक्ची खिलने के बाद दिया था फिर वो कार्ड पर लिखे नंबर पर कॉल करके डिल को एक्सेप्ट कर लेता है बताये गए अड्रेस का नुसर गिहुन उस जगह पर पहुंचता है जहां पर एक कार उसे लेने आती है कार्ड में बैठा सक्स गिहुन से एक कोड पूछता है जिस पर गिहुन उसे कोड बताते हुए कहता है ग्रीन लाइट रेट लाइट इसके बाद वो जैसे ही कार में बैठता है तो वहाँ पर स्लिपिंग गैस लीख होती है जिसे गिहुन को नीन आ जाती है कुछ दिर बाद जब उसे होस आता है तो उसे पता चलता है कि वहाँ पर उसी के तरह और भी कई लोग है जो उस जगह से अंजान होते है वहाँ पर उसे एक बूढ़ा आदमी मिलता है जो सभी लोगों को काउंट कर रहा था तो गिहुन उसके पास जाकर बताता है कि टीबी पर लिखा है कि यहाँ पर 456 लोग है तो आप काउंट क्यों कर रहे हो जिस पर बूढ़ा आदमी उसे कहता है कि मुझे ब्रेंट यूमर है और मेरे पास बस गिंती कहीं दिन बचे हैं इसे दुरान एक तरह का मास्क पहने कुछ लोग वहाँ पहुँचते हैं और सभी लोग इसे कहते हैं कि उन्हें छे तरह के गेम खिलाए जाएगा और जो उस सभी गेम को जीत लेगा उसे बहुत सारे पैसे दिये जाएंगे लेकिन सभी लोग उसकी बातों पर यकीन नहीं आता है तो मास्क पहने लोग सभी लोगों की एक एक करके उनकी हिस्टरी बताना सुरू कर देते हैं जिसमें हमें पता चलता है कि वहाँ प्रेजन्ट सभी लोग नर्क की जिन्दगी जी रहे थे क्योंकि सभी लोगों ने बहुत सारा पैसा उधार ले रखा था जिसे चुकाने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे इसलिए सभी लोग उस गेम को खेलने के लिए मान जाते हैं पर इसके पहले इन्हें एक फॉर्म पर साइन करना था जिस पर सिर्फ तीन रूल्स लिखे होते हैं अब ये तीन रूल्स क्या होते हैं यह आपको समय आने पर पता चलने वाला है इसके बाद सभी लोगों को पहली गेम खेलने के लिए एक बड़े से मैदान में लाये जाता है वहीं पर गिहुन की मुलका शांगूशे होती है जिसे वो पूछता है कि तुम यहां कैसे आ गए तुम्हारी मा ने तो बताय था कि त सभी लोगों को पांच मिनट में फिनिस लाइन तक पहुचना है पर वो तभी मूव कर सकते हैं जब वो बड़ी सी डॉल उन्हें ना देख रही हो और यदि उस डॉल ने किसी को मूव करते हुए देख लिया तो उसे एलिमिनेट कर दिया जाएगा अब गेम स्टार्ट होत जिसमें मूव करने वाले सभी लोग मारे जाते हैं फिर इन्हें फाइनली समझ में आ जाता है कि ये कोई बच्चो वाला गेम नहीं बल्कि मोत का खेल है फिर इन लोगों को न चाहते हुए भी उस गेम को आगे खेलना परता है जिसमें बहुत से लोग मारे जाते हैं गेम क इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म होता है। आगे इन के साथ क्या होने वाला है और आखिर किस तरह से ये लोग सर्वाइव कर पाते हैं। ये आपको अगले एपिसोड में जाने को मिलेगा। जिसका वीडियो में इस चैनल को जल्द ही लाने वाला हूं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से कर लेना। तो मैं मिलता हूं आपसे एक नई वीडियो और एक नई एकस्पेलानेशन के साथ। तिल देन तेक कियर और बबाए।